दोस्तों, seema Haidar के लिए काफ़ी क्वेश्चन मुझसे किए गए हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तरफ से। आज बहुत ज़रूरी सवालों का मैं जवाब आपको दूंगी, वो भी कानूनी तौर पर। और जैसा कि एपी सिंह द्वारा वहाँ पे याचिका दायर की गई है, दया याचिका, जिसमें कहा गया है कि seema Haidar जो है काफ़ी समय से हिंदू पाकिस्तान में रह के हिंदुस्तान के धर्म को फॉलो कर रही थी और वो एक हिंदुस्तानी का सारी चीज़ें फॉलो कर रही थी और उसको वहाँ पर ये शादी जो सचिन के द्वारा इसको यहाँ पे मान्यता दी जाए, तो ये एपी सिंह द्वारा वहाँ पे एक दया याचिका दायर की गई है। और जो कि दूसरा मेरे से एक सवाल था एक मैडम का जो हिंदुस्तान से ही बिलोंग करती हैं, उन्होंने मुझसे बोला मैडम आप इस मैटर पे अपने हस्बैंड को कुछ बोलने को कहिए। तो मैं बता दूं, मैं एक प्रशासनिक परिवार से हूँ और मैं एक सोशल वर्कर हूँ और हमेशा सामाजिक मुद्दों पर ही काम बात करती हूँ। यहाँ पे मुद्दा सामाजिक नहीं, ये इंटरनेशनल मुद्दा है, दो देशों का मुद्दा है, तो मैं यहाँ पे कानूनी तरीके से ही बात करूंगी। क्योंकि seema Haidar की शादी अगर उस तरीके से देखा जाए तो यहाँ पे वैलिड नहीं मानी जाती, क्योंकि जब दो धर्मों का रिलीजन चेंज करके कोई शादी करता है तो उसको सबसे पहले ये प्रमाण कोर्ट में पेश करने होते हैं, दोनों पक्षों को सूचना कर दी जाती है और तीस दिन का समय होता है। तीस दिन के अंतराल में दोनों पक्षों की जिरह होती, साम, आमने सामने में उनको बैठाया जाता है और पूछताछ की जाती है। अगर किसी भी तरीके से किसी की आपत्ति नहीं होती है तो उस शादी को मान्यता दी जाती है। अगर किसी भी तरफ से आपत्ति लग जाती है तो उसको कोर्ट खारिज कर देता, उस पर मान्यता नहीं देता है। और दूसरी बात जो कह रहे हैं कि सीमा और सचिन का जो बच्चा है, क्या उसे भारत में भारत की नागरिकता मिलेगी जो आने वाला बच्चा? तो एक क्वेश्चन ये था मेरे पास पाकिस्तान से एक भाई का, हाँ शायद पाकिस्तान से एक भाई का एक क्वेश्चन था। तो मैं कहूँ हमारे देश में जो हमारा भारतीय कानून है उन्होंने लिव इन रिलेशनशिप को मान्यता दिया है। seema Haidar के पास अपनी शादी का, अपने भारतीय होने का कोई भी प्रमाण यहाँ पे नहीं है। तो सीमा, जाहिर सी बात है कि seema Haidar पाकिस्तानी है और यहाँ पे जो उनका अगर बच्चा होता है तो भारतीय कानून जो हमारा है उन्होंने लिव इन रिलेशनशिप को मान्यता दी है। अगर बिना शादी के कोई बच्चा पैदा होता है दोनों की आपसी सहमति से, तो कानून उसको वैध घोषित करता है, क्योंकि उन्होंने लिव इन रिलेशनशिप को मान्यता दी है। अगर उस लिव इन रिलेशनशिप में कोई बच्चा पैदा होता है उसको वहाँ की नागरिकता मिलती है। seema Haidar के होने वाले बच्चे को सचिन के जाहिर सी बात है वो मिल सकती है नागरिकता, लेकिन जो seema Haidar है और seema Haidar के बच्चे हैं वो भारत के लिए हंड्रेड परसेंट डिपोर्ट होंगे, क्योंकि वो इनलीगल है, इनलीगल तरीके से भारत में आई है। यहाँ पे seema Haidar, जो seema Haidar के पति हैं उनके द्वारा यहाँ पे कुछ याच डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं जिसमें उन्होंने शादी वगैरह के प्रमाण वगैरह काफ़ी चीज़ मैं नहीं बता सकती सोशल मीडिया पे, यहाँ पे रखे हैं। और ये जो कहा जा रहा है कि सीमा हैदर को संपैथी के तरीके से भारत में रहने दिया जाए, तो मुझे पूरा यकीन है और मैं हंड्रेड परसेंट कह सकती हूँ कि भारतीय कानून कभी भी इजाज़त नहीं देता घुसपैठियों को इस तरीके से रखी जाए। यहाँ पे शादी का मसला तो बाद का है, लेकिन सबसे पहले जो मसला आता है कानूनन, वो आता है कि सीमा हैदर इनलीगल तरीके से इंडिया में आई है। और जो लोग, काफी लोगों के मुझसे सवाल है क्यों नहीं इसे बाहर फेंका जा रहा है, क्यों नहीं इसे निकाला जा रहा है, तो मैं आपको बता दूं जो कानूनी कार्रवाई होती है उसमें समय लगता है। सीमा हैदर के ऊपर जांच एजेंसियों का तगड़ा पहरा है, इस बात को समझिए आप। एक बार आपने देखा होगा हमारे हिंदुस्तान के एक आ, हमारे सैनिक वहां पाकिस्तान में आ, गिर गए थे, अपने जो हवाई जहाज था उससे नीचे चले गए थे अभिनंदन भारती जी, और बाघा बॉर्डर के द्वारा उनको हिंदुस्तान वापस बुलाया गया था। और जब वो वापस आए तो कई महीनों तक, कई दिनों तक उन पर जांच एजेंसियां चली, कई दिन। जब हमारा हिंदुस्तान का बंदा बाहर जाता है और हमारे देश में वापस आता है, उस पर जांच एजेंसियां इतनी तगड़ी पूछताछ करती है, तो हमारा एक इनलीगल तरीके से महिला हमारे भारत में आई है, क्या उसको इतनी आज़ादी दी होगी? आप सोचिए इस बात को। जो लोग कहते हैं ना कि हाथ पकड़ के फेंक दो बाहर, हमारा बस चले हाथ पकड़कर निकाल दो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ हमारी संपत्ति, एक हम समाज सेविका है तो हमारी संपत्ति है हैदर भाई के लिए कि उनके साथ बिल्कुल गलत हुआ है, इंसानियत के लिए ये आवाज़ हम उठा रहे थे, वो बिल्कुल सही है, लेकिन कभी भी हम अपने देश के कानून का उल्लंघन नहीं करते, उन पर कभी सवाल खड़े नहीं करते। और मुझे कानून व्यवस्था पर पूरा भरोसा पूरा भरोसा ही नहीं, क्योंकि वह कानून का नियम है कि किसी को बख्शा नहीं जाता, वो देशद्रोही है। सीमा हैदर हंड्रेड परसेंट डिपोर्ट होगी पाकिस्तान के लिए, और बच्चे मिलेंगे हैदर को डिपोर्ट होंगे पाकिस्तान के लिए, ये तो श्योर है। इसको चाहे आप कुछ भी कह दो, ये टल नहीं सकता, डिपोर्ट होंगे, बच्चे भी डिपोर्ट होंगे, सीमा हैदर भी डिपोर्ट होगी। लेकिन हाँ, जैसा कि बहुत सारी चीजें ऐसी रखी गई हैं, सीमा हैदर जो अपने वीडियो के माध्यम से बोलती कि मुझे मार दिया जाएगा, मेरे साथ अगर मुझे पाकिस्तान भेज दिया गया तो मेरे साथ ये चीजें होंगी, जो हर वीडियो में बोलती कि मैं मुझे नहीं भेजा जाए, मैं वहाँ जिंदा नहीं बचूंगी, मुझे मार दिया जाएगा। तो इस बेस पर अगर हिंदुस्तान की गवर्नमेंट चाहती है तो सीमा हैदर को भारत की जेल में रख सकती है, लेकिन वो रहेगी बंदी, कैदी बनकर, कभी भी छूटता छूट नहीं मिलेगा, क्योंकि वो दूसरे मुल्क की है, दूसरे देश की है और इनलीगल तरीके से हमारे भारत में इंटर कर चुकी है। जो लोग कहते हैं कि सीमा आ, मेरे पास काफी ये क्वेश्चन भी आया है, सॉरी, कि आ, सीमा हैदर को क्या पॉलिटिकल सपोर्ट है, राजनीतिक सपोर्ट है, और कई लोग इस पे वीडियो बना रहे हैं और कह रहे हैं कि सीमा हैदर को तगड़ा पॉलिटिकल सपोर्ट है। तो सबसे बड़ी बात आपको मैं यहाँ बता दूं, मुझे नहीं लगता कि सीमा हैदर को कोई भी पॉलिटिकल सपोर्ट है, क्योंकि जहां हमारा संविधान, हमारा कानून नहीं जिन चीज़ों को मानता, हमारा कानून को पता है कि जो चीज़ें गलत हैं, इनलीगल हैं, तो अगर कानून की नज़रों में है तो मुझे नहीं लगता कि पॉलिटिकल कोई भी सपोर्ट seema Hader को होगा। हाँ, उसके कुछ चाहने वाले हो सकते हैं इंडिया में जो चाहते हैं कि वो यहीं रहे, तो उन चीज़ों को रखते हो, लेकिन पॉलिटिकल सपोर्ट मैं बिल्कुल भी नहीं मानती इस चीज़ को कि seema Hader को पॉलिटिकल या किसी पार्टी का सपोर्ट है। कि पॉलिटिकल का कोई राजनीतिक व्यक्ति नहीं ऐसा सपोर्ट करेगा, कोई कानूनी व्यक्ति ऐसा नहीं सपोर्ट करेगा। हाँ, कुछ लोग हो सकते हैं इस तरीके के जो चाहते हैं seema Hader रहे, लेकिन मुझे नहीं लगता, क्योंकि जबकि जब हमारे देश का कानून जो होता है ना, हमारे देश के जो ऑर्डर होते हैं हमारे राष्ट्रपति को भी फॉलो करने पड़ते हैं। जो हमारे कानून व्यवस्था है उसके आदेश को हमारे देश के बड़े से बड़े प्रतिनिधि को भी फॉलो करने पड़ते हैं। और आ, कोई भी आ, बाहरी व्यक्ति यहाँ इस तरीके से आता है तो जांच एजेंसियों का पहरा उसके सर पर रहता ही रहता है। आप इस ऐसे सवाल न करें जिससे कि ये लगे कि आप इन पर वो कर रहे हो। हमारे देश का कानून है ना कि हम तो भाई गलत को कभी भी माफ नहीं करता, कभी भी नहीं। और जो लोग कह रहे हैं कि अभी तक seema Hader कैसे मतलब छोड़ दी गई है, घर में वो कर रही है, अभी फिलहाल देखिए कानून में समय लगता है और समय जरूर आएगा, वो पाकिस्तान रिपोर्ट होगी हंड्रेड परसेंट, हैदर को उसके बच्चे मिलेंगे हंड्रेड परसेंट, दावे के साथ ये मैं कह रही हूँ। और समय जरूर लगेगा। देखिए कानूनी प्रक्रिया में समय लगता है और कानून के दायरे में रह के हमारी सरकारें काम करती हैं, हमारा कानून काम करता है। और जो लोग कह रहे हैं कि वहां जाके, काफी मैं पाकिस्तान भाइयों का भी वीडियो देख रही थी, आपके अंदर दुख है इस बात का क्योंकि seema Hader ने भी गलत किया, पाकिस्तान मुर्दाबाद जो बात जो नारे लगवाए अपने मुल्क के लिए जो गलत बोला, seema Hader भी गलत है। लेकिन यहाँ पे जो आप कह रहे हो कि आप वहां पे जाओ, दंगे फसाद करो, उनको आ, उठा के फेंक दो, तो हम अपने कानून के खिलाफ कभी भी नहीं जाएंगे। हाँ, सामाजिक तौर पे हम हैदर भाई को दिल से दिल से उसको सपोर्ट करते हैं कि गलत हुआ उसके साथ। और जो कि ये बोला जा रहा था कि seema Hader का तल, तलाक हो गया हैदर से, तो ये चीजें भी कई चीजें उठकर आई कि seema Hader का तलाक हो गया था, तब जाके उसने सचिन से शादी करी यहाँ हिंदुस्तान आके। तो मैं बता दूं, कोई भी चीज होता है तो प्रमाण मांगता है हमारा कानून, जो कि seema Hader के पास प्रमाण नहीं है कि हैदर के साथ उसका तलाक हो चुका है। और उसका यह भी कहना है कि हमारे देश में लिखित तलाक नहीं होता है, वहां पे तलाक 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 तीन बार बोल दिया जाता है, तलाक हो जाता है। तो भाई हमारे देश के कानून में ये लिखित होता है। अगर आप किसी भी मुल्क में किसी भी देश की हो तो हमारा देश का कानून है कि अगर तलाक होता है तो लिखित में होता है। अगर शादी भी, हैदर ने जो शायद मुझे लगता है अपनी शादी के प्रमाण भी यहाँ भेजे हैं हमारे राष्ट्रपति भवन में, तो उसका भी अगर उस उसका निकाह नामा या कुछ भी हुआ है तो जब ऐसी बात आती, कानूनन बात आती, तो कोई मौलाना या कोई पंडित का लिखा प्रमाण यहाँ पे मायने नहीं रखता है, यहाँ पे कोर्ट का लिखा प्रमाण मायने रखता है और रजिस्टर्ड प्रमाण मायने रखता है। ऑलरेडी रजिस्टर्ड होना चाहिए। आप अपना रिलीजन आप चेंज कर रही हैं, आप अपना धर्म परिवर्तन कर रही हैं, तो उसका आपने वहां करा, उसके पास उसका आपके पास कोई प्रमाण नहीं है। आपको आ, शादी वगैरह ये चीजें बात की बात है, लेकिन कानूनन मुद्दे में यहाँ पे आपको बताती हूँ, जो आप कह रहे हो कि सीमा हैदर को यहाँ पे छूट दी गई है, तो मुझे नहीं लगता है सीमा हैदर को अच्छी तरीके से पता होगा कि उसे यहाँ पे आज़ादी नहीं है, वो घर के अंदर ही रहेगी और जांच एजेंसियों का पहरा कड़ा उस पर होगा, ये मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ इस चीज़ के लिए। तो ये कहीं ना कहीं बहुत सारी चीजें हैं और दो देशों का मुद्दा है, तो हमें भाई जो लोग आप कहते हो उठाओ इसे फेंक दो, आप गाली गलौज तमाम चीजों का, मैं इसका पक्ष में नहीं हूँ। देखिए जो चीजें कानूनन है उसको कानूनन तरीके से ही देखी जानी चाहिए। सीमा हैदर ने हंड्रेड परसेंट गलत किया है और महिला का जो चरित्र है वो काफी यहाँ पे बहुत सारी चीजें आई है, तो बहुत दुख भी होता है एक औरत का, मतलब इस तरीके से आप जैसे कि उस, उनका कहना मेरा डाइवोर्स हो चुका है, हैदर ने यहाँ पे दिया है प्रमाण कि मैं अस्सी हजार रुपये महीना इसको पे करता था। भाई जब आपका तलाक हो गया तो अस्सी हजार रुपये पे क्या एक तलाकशुदा महिला को थोड़ी ना देगा। कहीं ना कहीं प्रूव करता है कि हैदर अपनी जगह सही है और बच्चे डिपोर्ट होंगे, वो कहने की जरूरत भी नहीं है उसमें, हंड्रेड परसेंट बच्चे डिपोर्ट होंगे, पाकिस्तान पिता को ही मिलेंगे और सीमा पाकि, या तो पाकिस्तान डिपोर्ट की जाएगी या फिर हिंदुस्तान के जेल में होगी। दो जगह से तीसरी जगह सीमा के लिए कोई जगह नहीं है। ये वकील साहब भी जानते हैं, हिंदुस्तान के वकील साहब भी जानते हैं इस चीज को, पाकिस्तान के वकील साहब भी जानते हैं। एपी सिंह जी ने जो याचिका दायर की थी, दया याचिका, उसमें यही कहा गया था कि सीमा हिंदुस्तान का धर्म फॉलो करती है और सीमा हिंदुस्तानी बन चुकी है, सचिन मीना से उसने यहाँ शादी कर ली है, तो उसको यहाँ की नागरिकता मिल जाए। ये जो याचिका दायर की गई है उनके द्वारा, मुझे नहीं लगता कि उसको कहीं से कहीं तक नागरिकता मिलेगी, क्योंकि ये इनलीगल है, वो इनलीगल तरीके से आई है, उसके पास कोई प्रूफ नहीं है कि वो इंडिया में। सबसे बड़ी बात तो है कि उसने हमारा बॉर्डर क्रॉस किया है बिना वीजे के, बिना पासपोर्ट के बॉर्डर जो क्रॉस किया है वही गलत है, क्योंकि हमारा देश का कानून बकसता नहीं है किसी को भी। जैसे पाकिस्तान से भी कई वीडियो आ रहे हैं कि हमारे देश का कानून नहीं बकसता, तो भारत का भी ये कानून है कि नहीं बकसता। अगर देशद्रोही का कितना ही पहुंचा हुआ व्यक्ति हो, कितना ही राजनीतिक दल से जुड़ा हो, कितना ही कुछ सक्षम हो, लेकिन कानून उसके लिए भी बराबर होता है और आम नागरिक के लिए भी बराबर होता है। हम इंडियन, हम भारतीय हैं, तो हमें पता है हमारे देश का कानून, पाकिस्तान का कानून, जैसा कि सीमा हैदर बोल रही है कि मुझे बॉर्डर क्रॉस करते ही मार दिया जाएगा, मुझे वहां पे खतरा है, तो हो सकता है इस बेस पे, इस चीज को देखते हुए उसे भारत की जेल में रहना पड़े, लेकिन वो भारत देश में तो ऐसे नहीं रह, रहेगी। ये उनके वकील साहब भी जानते हैं और यहाँ के वकील साहब भी जानते हैं। जो आम नागरिक तरह तरीके के सवाल, लड़ाई झगड़े, गाली गलौज तमाम चीजें कर रही, तो हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि आपके दिल में भी रोष है, क्योंकि बहुत सारे सामाजिक व्यक्ति जिनको लगता है, लगता नहीं वास्तव में है, जिनको ये पता है कि समाज की छवि खराब हो रही है, जिस तरीके से seema Hader ने इनलीगल तरीके से देश में एंट्री करी, उसके बाद वो जो नाच गाने वगैरह तमाम अपनी घर की चीजें सोशल मीडिया पर दिखा रही है। तो सोशल मीडिया पे जैसे कि पाकिस्तान का एक वीडियो देख रही थी, उन्होंने बोला था कि उसका उस पर भी विचार हो रहा है कि इसका अकाउंट जो है कुछ बंद भी कर दिया गया या किया कर दिया जाएगा। तो ये चीजें जो सोशल मीडिया पर आ रही, इसी वजह से ये सारी चीजें बाहर आ रही हैं। और मैं हमेशा seema Hader का अपडेट आपको देते रही हूँ। अगर आपको किसी मुद्दे पे सवाल करना होगा तो आप कर सकते हैं, जाहिर सी बात है जवाब मैं जरूर दूंगी। लेकिन मुझे लगा मुझे ये बात रखनी चाहिए कि सचिन और जो सीमा की शादी वैध है या नहीं, जो आपके बहुत सारे सवाल थे, तो बिल्कुल भी नहीं, सचिन सीमा की शादी वैध नहीं है, क्योंकि सीमा दूसरे मुल्क की है, उसके पास कोई भी डॉक्यूमेंट भारत का नहीं है और सचिन भारत का नागरिक है और इनलीगल तरीके से सीमा को यहाँ पे प्रवेश कराया गया है, तो कहीं से कहीं तक ये शादी वैध नहीं है। और हाँ, अगर वो रह रहे हैं साथ में और इस वास्ते उनका कोई बच्चा पैदा होता है तो उसको लिव इन रिलेशनशिप जो मान्यता मिली है भारत सरकार ने, मैं इसे अच्छा नहीं मानती हूँ, आप कैसा मानते हो मुझे जरूर बताइएगा कमेंट में, क्योंकि इस वजह से काफी औरतें, काफी पुरुष अपनी आजादियों का गलत फायदा उठा रहे हैं। जो कानून ने ये नियम बनाया है, अब हमारा कानून व्यवस्था है, लोग फॉलो कर रहे हैं, तो ये लिव इन रिलेशनशिप के जरिए जो ये महिलाएं हैं, पुरुष रह रहे हैं अपने घरों को तोड़कर या बिना शादी के और बच्चा पैदा हो जा रहा है, उसको मान्यता दी जा रही है, तो उस बेस पर वो सचिन का बच्चा माना जाएगा। लेकिन जो पाकिस्तान से हैदर भाई के बच्चे आए वो पाकिस्तान ही डिपोर्ट होंगे, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है और दावे के साथ मैं चीज कह रही हूँ, पाकिस्तान ही डिपोर्ट होंगे। समय लगेगा, इतना समय हैदर भाई ने तसल्ली करी तो कुछ और तसल्ली करे, जो चीज होगा अच्छा ही होगा, क्योंकि ये गलत है ना, गलत चीज तो गलत ही होता होगा। एक बहन का कल मेरा आ, पाकिस्तान जो भाई हैं tanvirafroz में देख रही थी, तो उनके उसमें एक बहन का चैनल टर्मिनेट हो गया, क्यों हुआ ये मुझे नहीं पता, वहां पे बताया नहीं गया। जो उनका कहना है कि इस वजह से हुआ, सीमा की वजह से हुआ, तो मैं ये कहना चाहूंगी आप गाइडलाइन फॉलो कीजिए, बात को सही तरीके से रखिए, लड़ाई झगड़े या किसी को गाली गलौज देकर ये चीजें कर कर को किसी चीज का हल नहीं है। ये अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा है, इंटरनेशनल मुद्दा है, हमारे देश का मुद्दा है और दूसरे देश से कनेक्टेड मुद्दा है। तो ऐसी गलत चीजों को कुछ ना करें जिस वजह से गलत फहमियां पैदा हो जाए और गलत चीजें हो जाए और आ, कुछ चीज़ें और गलत हो जाए, क्योंकि कानून को जो करना है कानून अपने ही हिसाब से काम करेगा और जो गलत है वो गलत ही है। हाँ, अपनी बात को यहाँ रखने, आप हमारी ऑडियंस से आप तक अपनी बात पहुंचाने का और आपकी बातों को सुनने का हम हक रखते हैं और आपको जवाब देना हमारा फर्ज बनता है। इसलिए ये वीडियो मैं लेके आई कि क्या इस पर हो सकता है, हंड्रेड परसेंट वो डिपोर्ट होगी। काफ़ी ऐसे सवाल आए हैं, अब मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है और बहुत सारे मैंने क्वेश्चन लिखे थे कुछ खास खास जो मैं आपको बता सकती।
और वीडियो बना गया।
काफ़ी दो हिंदू मैरिज हिंदू मैरिज एक्ट के तहत ये शादी जो है, जो धर्म परिवर्तन करके करी वो मान्य होती है, लेकिन कानूनन कभी भी ये मान्य नहीं है और कानूनन इसे वैलिड नहीं माना जाता। कानूनन वैलिड मानने के लिए दोनों को अपने अपने मुल्कों से यहाँ पे डॉक्यूमेंट पेश करने होते पहले। अगर डॉक्यूमेंट पेश करते, लीगल डॉक्यूमेंट पेश करते, अगर यहाँ से मोहर लग जाती, सहमति मिल जाती, अगर आपत्ति किसी एक पक्ष की तरफ से लगती सीमा हैदर या आ, सचिन मीना के घर से, तो ये शादी इनवैलिड मानी जाती, नहीं हो सकती। अगर आपत्ति नहीं मिलती, दोनों की सहमति होती तो रजामंदी से शादी वैलिड मानी जाती। इसलिए सबसे ज्यादा सवाल ये था जो सचिन मीना से शादी का दावा है, क्या वो सही है या गलत है? तो बिल्कुल गलत है, ये कहीं से कहीं तक वैध नहीं है, ये अवैध है। सीमा हैदर फाइनली डिपोर्ट होगी पाकिस्तान के लिए और किसी तरीके से भारत अगर उसकी बातों पर विचार करके या कानून हमारा उसको डिपोर्ट नहीं करता तो वो हिंदुस्तान की जेल में ही रहेगी आजीवन। तो thank you so much दोस्तों, मैं एक छोटी सी समाज सेविका हूँ, अपने वीडियो के माध्यम से मैं चाहती हूँ समाज में कोई सही चीज़ें रखूँ और समाज में कुछ अच्छी प्रेरणा दे सकूँ। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। डेली सुबह आठ बजे मेरा वीडियो आता है, उस पर प्यार बनाइए, अपने समाज के मुद्दों को लेके आती हूँ। एक बहन है वो, आ, आ, मैं थोड़ा ध्यान नहीं आ रहा क्योंकि उनका जो था मैटर कल उनका मेरे पास कमेंट आया था, वो एक सौतेली माँ है और मेरे वीडियो देखने के बाद उनके हस्बैंड ने फैसला बदल लिया और उनके जीवन में खुशहाली आ गई और उनको जो अधिकार नहीं दिया गया, उनको अपने घर से भी अलग कर दिया जा रहा था उनके सौतेले बच्चों की वजह से। फाइनली उनके पति ने उनके लिए अपना एक घर ले लिया। तो बहुत खुशी होती कि मेरे वीडियो से कहीं ना कहीं आपका अच्छा हो जाता है और आपको अपने हक के लिए आवाज़ उठाने की बात आती है। तो भाई आप भी महान हैं, आपने अपनी पत्नी को दर्जा दिया जिसने सब कुछ छोड़ते हुए आपके जीवन में प्रवेश करा और मेरी वीडियो के माध्यम से आपने वो चीज़ें फॉलो करी। तो thank you आपका, दिल से मैं आपको धन्यवाद देती हूँ कि आप अपने रिश्तों को बनाए रखने के लिए कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो thank you so much, तहे दिल से धन्यवाद।